नमस्कार मित्रों, आज हिंदी साहित्य में सुनिए वर्तमान में हिंदी साहित्य की अग्रगण्य लेखिकाओं में प्रमुख नासिरा शर्मा जी की लिखी हुई कहानी फ़ितरत। ये कहानी उनकी ताज़ा तरीन कहानियों में से एक है। तो प्रस्तुत है नासिरा शर्मा जी की लिखी हुई कहानी फ़ितरत। महामारी के शुरुआत के दिन थे, ज़रूरत से ज़्यादा भय और एहतियात के दिन थे। ये वे दिन थे जब इंसान घरों में बंद थे और सड़कें वाहनों से खाली आराम की मुद्रा में पड़ी थीं। सभी को पता था कि ये महामारी बिना नाम पते के बिन बुलाए मेहमान की तरह एक साथ दुनिया के सभी मुल्कों में दाखिल हो चुकी है और बिना किसी संदेह के ये संदेशा दे रही थी कि सुनो इंसानों, तुम सब एक दूसरे से समय समय पर अलगाव की जो नीति अपनाते हो उसे मैं एक झटके से अंजाम दे रही हूँ। अब न हाथ से हाथ मिलाओगे, न गले से गले लग पाओगे, अपने ही घर में अपने प्यारों के पास जाने से कतराओगे। वो जबान जो बहुत फड़कती थी अब उस पर पर्दा डाले रहोगे। कुछ ऐसी ही बोलती हुई वो दोपहर थी जब मैं कमरे से निकल लॉन में आई और जाने किस झोंक में सामने का दरवाज़ा खोल घर के बाहर निकल दीवार से लगे गमलों को देखने लगी। अचानक जाली के दरवाजे के बजने की आवाज़ सुनाई पड़ी तो मैं चौंक गई। दरवाजे से लिपटी मंजू खड़ी थी, पहले से ज़्यादा गंदी और दुबली, बिखरे बाल रूखे हो चिड़ियों का घोंसला बन चुके थे। मैंने ताज्जुब से उसको देखा और असहज हो उठी। तुम यहाँ क्या कर रही हो? पुरानी बातें एकाएक जहन में कौंध गईं। कुछ दे दो, भूखे हैं। उसकी कमज़ोर खुशामदी आवाज़ उभरी। मैं चुप रही, समझ नहीं पाई इस समय इस औरत को लानत समझूं या जो ये कह रही है उस पर यकीन करूं। मुझे चुप अपनी तरफ घूरते हुए देख बोली, बहुत परेशान हूँ, कुछ काम करा लीजिए, मेहनताना दे दीजिए। उसके पीछे छुपी उसकी लड़की सामने आकर खड़ी हो गई। उसे कुछ पल मैं घूरती रही, जैसे नज़रों से टटोल कर ये जानना चाह रही हूँ कि ये किस भरोसे से मेरे पास आई है, जैसे इसे पक्का विश्वास हो कि मैं इसकी ज़रूर कुछ ना कुछ सहायता करूँगी। लड़की की तरफ नज़र घुमाई, उसे देखकर मुंह में कड़वाहट घुल गई। मेरे अंदर एक बहस छिड़ गई कि इसको झिड़क दूं या फिर कुछ दे दिला कर रुखसत कर दूं। पुराने अनुभव मुझे कठोर बना रहे थे और मौजूदा हालात पिघला रहे थे। मैं फैसला नहीं कर पा रही थी। हम आपका सारा पैसा काम करके चुकता कर देंगे, उसने हाथ जोड़कर कहा तो मेरे तन बदन में आग सी लग गई। घर पर मेहमान आए हैं, वे भूखे हैं। उसने फिर हाथ जोड़े और घिघिया कर कहा तो मेरे अंदर खौलते गुस्से को राह मिल गई। ऐसे समय में मेहमान? मेरा कटाक्ष सुनकर वो माथे का पसीना गंदी साड़ी से पोंछ अजीब नज़रों से मुझे देखने लगी। उसकी आंखों की भाषा की कई परतें थीं।
क्या करते, जब खाने को नहीं था तो पैदल पैदल गुड़गांव से आ गए। उसके चेहरे पर बेबसी की छाया गहरी उठी। अच्छा। मैं इतना कहकर अंदर जाने को मुड़ी, तभी मेरे दोनों बच्चे जो किशोर अवस्था को पार कर रहे थे बाहर निकले और उसे देखकर चौंक पड़े। उनके चेहरों की रंगत बदल चुकी थी। ये यहाँ क्या कर रही है? सुनील ने हैरत से कहा। कुछ झूठी कहानी सुनाने आई होगी, रश्मि ने भाई से कहा। सुनो, इसको झाड़ू दे दो और अंदर मत आने देना, कहना गली बटोर दे। इतना कह मैं अंदर चली गई। दोनों भाई बहन ने आपस में कुछ बातें की और झाड़ू बाहर फेंक दी। उसने तेज़ी से जाली का हुक उठाया और गली में आगे बढ़ाई। मैं खिड़की से उसे देख रही थी। उसके चेहरे पर हल्की मुस्कान के चिन्ह उभरे तो मेरे दिल में भाव उमड़ा, इसकी मजबूरी इसे यहाँ ले आई है। झाड़ू देकर तुम अंदर मत आना, वहीं गमले के पीछे रख देना, सुनील की सख्त आवाज़ उभरी। मैंने पर्स से कुछ रुपए निकाले और उसे देने के इरादे से बाहर निकली। झाड़ू देने की आवाज़ मेरे घर से दूर होती सुनाई दे रही थी। उसकी लड़की ने गली में मुझे आता देख झाड़ू रोक दी और बेहद ढिठाई से मुझे घूरा। उस दिन की जबान दराजी की हल्की सी झलक उसके चेहरे पर उभरी। कूड़ा इधर उधर मत फेंकना, मैंने इतना कहा और सौ सौ के दो नोट उसकी तरफ बढ़ाकर लौटने लगी। उसकी हालत अकाल मारो जैसी हो रही थी। पहले भी वो हड्डियों का ढांचा थी, मगर अब चमड़ी भी जैसे गायब सी हो गई थी। वो पत्तियों और उड़े प्लास्टिक के थैलों को समेटने लगी। इस बीच उसके पास आटे का खाली बैग भी मुझे नज़र आया, जिसमें वो कूड़ा भर रही थी। मैं घर में दाखिल हुई तो मुझे महसूस हुआ जैसे दोनों बहन भाइयों को मेरा ये अंदाज़ पसंद नहीं आया। सुनील खामोशी से उठा और बिना कुछ कहे कमरे से बाहर निकल गया। कुछ पल ही गुजरे होंगे कि वो अंदर पलट कर आया और उत्तेजित होकर बोल उठा, मुझे पता था वो कूड़ा कहाँ फेंकेगी। फिर रुक कर बोला, आगे गली में उन्होंने जाकर उस थैले को किसी के खाली घर में उलट दिया है। सब कुछ सुनकर मैं चुप रही। दिमाग में सवाल उभरा, हमने इस वर्ग से हमदर्दी रखी ज़रूर, मगर श्रम व नैतिकता की शिक्षा नहीं दी। देते भी कैसे हम? हम में ही वो गुण कहाँ थे सिवाय नारा लगाने के। मम्मी इसको मुंह मत लगाइए, ये फिर कोई ना कोई हरकत करेगी, रश्मि ने कहा। हाँ, कल नहीं आएगी, कहीं और जाकर किसी पुराने मालिक को मूर्ख बनाएगी। दोनों बहन भाई काफ़ी परेशान हो उठे थे उसके आगमन से, और मैं भी कहाँ संयत थी। मैं खुद सवालों में उलझी हुई थी। फसाद का जख्म दिल्ली के जिस्म पर से अभी भरा नहीं था कि लॉकडाउन ने बेकारी और भूख को सूप में उछाले अनाज की तरह पछोड़ दिया था।
सवाल तो ये भी था कि ऐसे समय में हमारा व्यवहार दूसरों के साथ कैसा होना चाहिए। पिछला हिसाब किताब चुकता करना चाहिए या फिर समय की मांग पर अपना आचरण बदलना चाहिए। तनाव और फिक्र कमर तोड़ रही थी। मजदूरों की भूख और उनकी पैदल यात्रा अलग रीढ़ की हड्डी के छल्लों पर अजीब तरह का दबाव डाल रही थी। एकाएक सारी विपदा एक साथ आन पड़ी थी। उसमें सब खतावार और बेकसूर नज़र आ रहे थे। ऐसी मानसिक पीड़ा में जब कलहंसों के डैने दिमाग के आकाश को घेर रहे हों, उस स्थिति में वो औरत जिसका नाम मंजू, वो किसी पिन की नोक की तरह हम सबको चुभ रही थी। वो दो दिन बाद फिर आई। वही मांग और हालात के जादू में फंसी मैं उसकी मांग की पूर्ति ऊपरी दिल से करती रही। न आने का बहाना उसके पास था। कभी घाम बहुत था तो कभी गर्मी बहुत थी। तरह से हमारे दिन कट रहे थे और वो दो हफ्तों में हज़ार रुपया हमसे ऐंठ चुकी थी। मोहल्ले में आसपास के अधबने घरों में कुछ मजदूरों को ठेकेदारों ने रोक रखा था। इस डर से कहीं वो फिर लौटे ही ना हो, सो उनको खाना पीना दे रहे थे। मगर जब लॉकडाउन लंबा खिंचा तो वो ठेकेदार भी गायब हो गया और मजदूरों की परेशानी शुरू हो गई थी। पड़ोस में फल वाले जो कुछ रुपए मुझसे उधार लेकर अपने घर जाने के लिए निकले थे, उन्हें आधे रास्ते से लौटा दिया गया था। ढाबा भी बंद था। दो नौकरों के सहारे ढाबा वाला दुकान छोड़कर गांव चला गया। ये सब देखकर हमें उनसे पूछना पड़ा कि कुछ चाहिए तो बताना। हफ्ते भर बाद बेकार बैठे कामगारों और मजदूरों ने कुछ रुपए मांगे तो उनकी सहायता करते हुए मैंने कहा, इसको लौटाने की चिंता मत करना, समझना मोहल्लेदारी है। मगर ये सारी कोमल संवेदनाएं और हमदर्दी का जज्बा मंजू तक आते आते चुक जाता था और एक बेदिली व उपेक्षा के भाव से उसकी मांगें पूरी करके मन कसैला सा बना रहता, जो किसी भी तरह से उचित नहीं था। लाख अपने को समझाती, मगर जाने क्यों उसे देखकर लगता कि उसकी हर बात झूठी है और वो हमेशा की तरह हमें अपनी चालबाजियों से ठग रही है। मगर सवाल ये भी था कि मैं उसे डांट कर भगा सकती थी, उसे पुरानी बातें याद दिलाकर उसका अपमान कर सकती थी, मगर ये सब ना करके मैं अपने को जज्बात की रस्साकशी के बीच फंसा देखकर क्यों अपने को हारता सा महसूस करती हूँ। घर के पिछले कमरे के कोने में बांटने वाले बड़े बड़े पैकेट रखे हुए हैं, जिसमें मसाले, तेल, चाय पत्ती, पाउडर मिल्क के साथ दाल, चावल, आटा सब कुछ है। वो थैले एक एक करके अपने आए तकनीशियन, प्लम्बर, दर्जी को बांटे, मगर एक भी थैला मैंने मंजू को उठाकर नहीं दिया। आखिर मेरे अंदर बैठे दोगलेपन का क्या भेद है? एक बेचारी औरत को अपने सामने इतना शक्तिशाली बनाने का कोई तर्कपूर्ण कारण तो हो। मैं अंदर के संताप को जितना ठंडा करने की कोशिश करती, उतना ही वो मुझे जकड़े रहता और इस सिलसिले के साथ वो हफ्ते बाद आकर रोज़ आ काम करने का वायदा कर कुछ रुपए ले जाती है, जो अब पाँच छः हज़ार तक पहुँच चुके थे। एक दिन बेटे ने बताया कि मैं जब मजदूरों को दुकान पर चावल तुलवा रहा था तो मंजू की बेटी आई थी और दो सौ रुपये के छाछ के पैकेट ले गई थी। उसने मुझे पहचाना भी नहीं। मैंने कोई जवाब नहीं दिया, मगर याद सब कुछ आ गया। उसका पंद्रह पंद्रह दिन काम से गायब रहना, सफाई न करके भी कहना सफाई कर दी है और काम से निकाले जाने पर मोहल्ले भर की नौकरानियों से बुराई करके उन्हें भयभीत करना कि वो घर में काम न करें, क्योंकि वो चौगुना काम करवाते हैं और पैसा भी काटते हैं। ये सारी बातें हमारी नेकियों का जवाब न थीं, मगर हम जब उन बड़े बड़े वायदे करने वालों को वोट के बाद बदलते देखकर कुछ नहीं कर पाते सिवाय छटपटाने के, तो ये बेचारी क्यों मेरी कुंठा के केंद्र में खड़ी हो रही है? क्या सिर्फ इसलिए कि वो कमज़ोर है और हम उसे दबा सकते हैं, या उन्हें हक नहीं है हमें छलने का? कई दिनों बाद वो फिर अचानक आ गई। मैंने बच्चों से कहा, कह दो काम नहीं करवाना है। फिर भी वो गई ही नहीं। घंटी बजाई मगर कोई गया नहीं। फिर वो आवाज़ें लगाने लगी। सुनील जब उसे डांटने निकला तो वो खुले दरवाजे को धक्का देकर अंदर घुसी। फिर तेज़ी से मेरे कमरे का दरवाज़ा खोल वो मेरे सामने आन खड़ी हुई। भगवान कसम, मैं आपकी पाई पाई काम करके चुकता कर दूंगी। वो सब ठीक है, मगर तुम्हारे इंतज़ार में हम भी बाहर की सफाई नहीं कर पाते हैं। मैंने उलझ कर कहा, फिर फ़ौरन ही सवाल कर बैठी, खाना तो सरकार बांट रही है ना? चौथे मंजिल पर कमरा है, उसने हाथ ऊपर उठाकर कहा। तो मैं चिढ़ गई। आने का कोई टाइम नहीं, जब तक पता चलता है तब तक या तो वो चले जाते हैं या फिर लाइन में लगे लगे खिचड़ी का डिब्बा ख़त्म हो जाता है। इतना कहते कहते वो हाफती सी ज़मीन पर बैठ गई। हमदर्दी उभरी, मगर जाने क्यों उसके वो सारे पैंतरे याद आ गए जो उसने हमारे साथ दिखाए थे। मुंह से निकला, तुमको और लोग मदद क्यों नहीं करते? करते हैं, मगर अब कहते हैं कब तक, काम भी नहीं करवाते हैं। अब क्या करें हम बताइए? बाहर झाड़ू लगा दो, मैंने उसकी पेचीदगी से उलझ कर कहा। हम पहले की तरह आपके घर का सारा काम करके बाद में सारा पैसा लौटा देंगे। उसने उठते हुए कहा। अब तक वो दस बारह हज़ार रुपये ले चुकी थी, इसी वायदे पर कि हर रोज़ वो आकर गली बटोर दिया करेगी जब तक कोरोना की छुआछात है। मम्मी, ये उल्टी सीधी झाड़ू लगा देती है, हम पूरा घर रोज़ साफ़ तो करते हैं ना। सुनील ने मुझे जैसे जगाया। मैं चुप रही कि कौन किसके झांसे में आ रहा है, कौन अपने से लड़ रहा है। उस दिन बांटने वाला पैकेट मैं उसे नहीं दे पाई जो ख़त्म हो गया था, मगर स्टोर रूम में चने की दाल का एक किलो का पैकेट पैसे के साथ उसे दे दिया तो महसूस हुआ कि दिल पर रखे सिल का बोझ कम हुआ।
ये क्यों? दोनों ने पूछा। देकर छुट्टी करो, मैंने एक तरफ रहने की कोशिश में कहा। उसे उम्मीद नहीं थी इस व्यवहार की जो उसके चेहरे के भाव बता रहे थे। लॉकडाउन को ख़त्म करने व बढ़ने की अफवाहों के बीच सारा काम ठप पड़ा था। वो सब हमें सोशल मीडिया दिखा रहा था जो हमने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। झूठ और सच की टकराहटें तेज थीं, उससे ज़्यादा कुदरत का रोष था जो शमशान घाट को रोशन और कब्रिस्तान को आबाद कर रहा था। भगदड़ में लाशों की अदला बदली हो रही थी और अपने सगे को कंधा देने वाले पहुंच नहीं पा रहे थे। इसके बावजूद दुआ के लिए उठे हाथ माफ़ी की जगह डंडी मारने, नफ़ा कमाने, झूठे प्रचार से बाज नहीं आ रहे थे। मैं ज़हनी तौर पर थकती जा रही थी। हर व्यक्ति चिड़चिड़ा और झुंझलाया हुआ था। भूखे मरे कुत्ते का गोश्त खाने पर मजबूर हो उठे लोग और स्वयं गली के कुत्ते भूख से दम तोड़ने पर मजबूर हो गए थे। ऐसा नहीं था कि खाना बट नहीं रहा था, लोग सहायता नहीं कर रहे थे, मगर एकाएक इस विपदा में कुछ भी संभाले नहीं संभल रहा था। जो मदद भी करना चाह रहे थे वो भी कोरोना के भय से घरों का दरवाज़ा गैरों को छोड़ अपनों तक के लिए नहीं खोल पा रहे थे। मगर सियासत ने ऐसे मौके पर अपनी मुट्ठी खोल दी और मामूली आदमी को अपने शिकंजे में जकड़ लिया। ये सब होता ही है, माना कि ये सब होता रहा है, मगर एक साथ, एक साथ ऐसी बारिश जिसमें ओले, बर्फ़, पानी, भूकंप, आंधी, तूफान सब कुछ एक ही वेग से इंसान को झिझोड़ रहा है। कई दिन तक मंजू गायब रही। उसके पति के चाय का ठेला तो कब का उठ चुका था। एक दिन अचानक मंजू फिर प्रकट हुई, वही हाल बेहाल। इस बार अपने से भी थके मर्द को साथ लाई थी, लॉन में उगी घास को छिलवाने। खुद बैठी रही, वो काम करता रहा। थक गया थोड़ी देर बाद और काम बीच में छोड़कर चला गया। पता नहीं क्यों आज मैंने दो की जगह तीन सौ के नोट दे दिए। मैं भी थकी थी। कुछ जगहों पर कपड़ों के पैकेट पहुंचवाने और दवाओं को खरीदवाने में इतना कुछ करने के बाद भी दिल को सुकून नहीं मिल रहा था। न नेकी कर खुशी मिल रही थी, अवसाद की सिल सख्त पड़ती जा रही थी। कई दिन इसी तरह कमरे में घुटते हुए गुजर गए, अपने से लड़ते और हालात से जूझते हुए। ना कोई अच्छी खबर मिल रही थी और ना ही फ़ोन पर बात करने से दिल हल्का हो रहा था। संवेदना और विचारों को लेकर ज़मीर की इमारत का कोई न कोई ईंट धसक रहा था। कभी-कभी महसूस होता अपनी फ़ितरत तो कुदरत ने बदल ली और जो उसकी कायनात में जल, जंगल, ज़मीन, वनस्पति और चरिंद व परिंद सिसक रहे थे उनको पनपने का मौका मिल गया। जो जुगनू अंधेरी जगहों को आसमान बना देते थे वो अब नज़र आने लगे, मगर इंसान ने अपनी फ़ितरत नहीं बदली। वो मानवीय चेहरे जाने कहाँ गुम हो गए जो ख्वाब में भी नज़र नहीं आते हैं। न ही वो रफूगर जो फटे कपड़ों की तरह बढ़ते दिलों के खोंचों को रफू कर सकें। रफूगर की तलाश में जाने कब पलकें झपक गईं।
ऊट पटांग सपने से जब बेदार हुई तो दिल डूबा डूबा सा लगा। वो आ गई है, सुनील ने कहा। ठीक है, क्या वो बाकी घास साफ करेगी? मम्मी, आप उसकी मक्कारी जानती हैं, वो सिर्फ पैसे लेने आई है। उस दिन नाराज़ हो रही थी कि हम कुत्ते की गंदगी साफ़ नहीं करेंगे, तो लड़की बोली मैं कर दूंगी। भगा दूं उसे? नहीं, मैं जानती हूँ। अब सवाल ये है कि भूख और नफ़रत में से किसी एक को हमें चुनना होगा। मतलब? दोनों ने चौंक कर मुझे देखा। कुछ नहीं, मैं उन्हें समझा नहीं सकती थी अपनी बात शायद, या मैं खुद उलझी थी। मैंने कल ही शाम को कुछ सामान दुकान से मंगवाया था। सुनील ने मुझसे पूछा नहीं था कि ये चावल और बाकी चीज़ें अब किसके लिए मंगवा रही हैं। जब मंजू झाड़ू देकर जाने लगी तो मैंने उसको बुलवाया और कहा, ये सब तुम्हारे लिए है, कैसे ले जाओगी? उसके चेहरे पर कई रंग आए और गए। कुछ देर खड़ी रही जैसे उसे यकीन नहीं आ रहा हो। एक साथ इतनी चीज़ें दी जा सकती हैं। जब सदमे से उबरी तो बोली, मैं ले जाऊंगी। पंद्रह किलो के आटे का बोरा जब उसने उठाकर कंधे पर रखा तो मुझे डर लगा, जैसे उसकी सूखी हड्डियां चिटक कर अब टूटी कि तब टूटी, मगर नहीं, वो सही सलामत दस किलो के चावल का बोरा भी हाथ से घसीट ले गई। फिर मसालों और चाय तेल से भरा बड़ा सा भारी थैला कर ले गई। उसके बदन की थिरकन और फुर्ती भरी उमंग को देखकर मेरे अंदर की सख्त सिल बर्फ़ की तरह पिघलने लगी। आंखें भर आईं। उसने पैसा लौटाने की बात नहीं की और वो बड़े विश्वास से कमरे से निकल गई। कई हफ्ते क्या कई महीने गुजर गए, वो नहीं आई। नौकरों का आना जाना घरों में शुरू हो गया था, मगर मंजू लौट कर नहीं आई। और आती भी कैसे, वो भी तो अपनी फ़ितरत से मजबूर थी। अभी आप सुन रहे थे नासिरा शर्मा जी की लिखी हुई कहानी फ़ितरत। उम्मीद करती हूँ कहानी आपको पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो, मंगलमय हो।